कैसे हैं मेरे प्यारे बच्चों आप? आशा करती हूँ आप सब खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और आपका स्वागत है आपकी हिंदी की कक्षा में। आज हम अपना पाठ चार आरंभ करेंगे। पाठ का नाम है दस गधे। तो चलिए पाठ आरंभ करते हैं। चित्र पर आधारित गतिविधि। बच्चों, क्या आप जानते हैं अंकों के सवाल हल करने से हमारा दिमाग तेज होता है? हर सवाल एक पहेली है। पहेली यानी दिमाग का खेल। यह माना जाता है कि हम अपने दिमाग से जितना खेलते हैं वह उतना ही बढ़ता है। किसी भी काम को करने के लिए हमें हमारे दिमाग की सहायता लेनी पड़ती है। आप सबने गणित में सवाल किए होंगे, उनमें आपने अंकों के सवाल भी किए होंगे। तो उससे क्या होता है कि हर एक अंकों का सवाल क्या है, एक पहेली है। और हम जितना अपने मस्तिष्क यानी दिमाग का इस्तेमाल करते हैं वह उतना ही बढ़ता है। आओ देखें किसने कितने सेब खाए या तोड़े। चित्रों के सामने सही संख्या लिखो। तो देखो यहाँ पर क्या है, एक बहुत सुंदर सा चित्र है और चित्र किसका है, पेड़ का। और पेड़ पर क्या लगे हैं, लाल लाल रसीले सेब लगे हैं। किसने कितने सेब खाए या तोड़े, आपने तो आसानी से गिन लिए। क्या करना है, जैसे यहाँ पर एक लड़का है, आपको क्या करना है, गिनना है कि उसने कितने सेब तोड़े। ये लड़की है, उसने कितने सेब तोड़े, खरगोश ने कितने सेब तोड़े, तो सबको गिन के आपको लिखना है। लेकिन पाठ में चांद अपने गधे भी नहीं गिन पाया। इस पाठ में एक चांद नाम का व्यक्ति है, वो क्या नहीं गिन पाया, अपने गधे। आइए आगे पाठ को पढ़कर देखते हैं कि चांद ने गिनती में क्या गलती की थी। पाठ प्रवेश। गधे की बुद्धिमानी को अक्सर मजाक का विषय बनाया जाता है और उसे मूर्खता का प्रतीक माना जाता है। यदि एक व्यक्ति की बुद्धि गधे जैसी हो सकती है तो यह इस बात को संकेत देता है कि वह व्यक्ति सामान्य समझ और विवेक में कमी रखता है। आइए चांद की बुद्धिमानी को समझते हैं। क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि गधे की बुद्धिमानी का, सब कहते हैं ना गधे में दिमाग नहीं होता, सब गधे का मजाक बनाते हैं। अगर किसी व्यक्ति की बुद्धि भी गधे जैसी हो जाए तो क्या कहते हैं उसे, हम ये कहते हैं इसमें काम करने की समझ ही नहीं है। आइए शुरू करते हैं। किसी गांव में एक आदमी रहता था।
नाम था चाँद। क्या नाम था आदमी का? चाँद नाम था। उसके पास नौ गधे थे। कितने गधे थे? नौ। एक दिन वह गधे चराने जंगल में गया। कहाँ गया? जंगल में। गधे चराने का मतलब है गधों को घास खिलाने। गधे घास चरने लगे। चाँद सूखी लकड़ियाँ जुटाने लगा। साँझ हुई। चाँद ने आठ गधों पर लकड़ियाँ बाँध दी। एक गधे पर खुद बैठा, फिर गधे से कहा, खुश खुश। भाई गधे तो घास चरने लगे और चाँद क्या करने लगा? लकड़ियाँ इकट्ठी करने लगा। और इसी में क्या हो गई? साँझ, मतलब शाम हो गई। तो चाँद ने जितनी लकड़ियाँ काटी थी, इकट्ठी की थी, उसने आठ गधों के ऊपर वो लकड़ियाँ बाँध दी और एक गधे पर चढ़कर खुद बैठ गया और क्या कहने लगा? खुश खुश, मतलब गधे को चलाने लगा। गधा चल पड़ा। चाँद ने कहा खुश खुश, तो गधा बेचारा चलने लगा। साथ में सभी गधे चलने लगे। जंगल से निकलकर वह अपने गधे गिनने लगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। भाई एक गधा चलने लगा, उसके पीछे सभी गधे चलने लगे। जब वह जंगल से बाहर निकला तो चाँद अपने गधे गिनने लगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। उसे लगा उसका एक गधा खो गया। भाई जब उस नौ गधे थे, गिने तो आठ रह गए। उसे क्या लगा? मेरा एक गधा खो गया। वह परेशान हो गया। गधे से नीचे उतरा। वो गधे से नीचे उतरा, फिर गिनने लगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। उसे खुशी हुई, गधे पूरे थे। फिर वो अपने गधे से उतरा और गधों की गिनती करने लगा। और इस बार क्या था? पूरे गधे थे, नौ के नौ गधे थे। चाँद फिर गधे पर बैठ गया, गिनने लगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। उसने बार बार गधे गिने, लेकिन जिस गधे पर बैठा था उसे गिनना भूल गया। चाँद गधे से फिर उतरा, गधे गिने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। वो क्या करता था कि जिस गधे पर वह खुद बैठा होता था उसे तो गिनता नहीं था, और जब गधे से नीचे उतर जाता था तब उस गधे को गिनता था। तो इस प्रकार उसकी गिनती अलग-अलग आ रही थी। वह सोचने लगा, यह तो कमाल है, ऊपर चढ़ता हूँ तो गधे आठ हो जाते हैं, उतरता हूँ तो नौ हो जाते हैं।
चलो पैदल चलता हूँ, इस तरह सारे गधे तो घर पहुँच जाएंगे। भाई उसे लगा कि ये तो बहुत कमाल हो रहा है, गधे पर बैठता हूँ तो वो आठ होते हैं, उतरता हूँ तो नौ होते हैं। उसने फिर सोचा, दिमाग लगाया कि मैं पैदल ही घर जाता हूँ, इससे क्या होगा, पूरे गधे घर जाएंगे। वह पैदल ही घर की ओर चल पड़ा। बीच में एक गांव पड़ा, वहाँ एक आदमी मिला। उसने देखा गधा खाली है और आदमी पैदल चल रहा है। जब वो जा रहा था तो उसे बीच में क्या पड़ा, एक गांव पड़ा और एक आदमी मिला। आदमी ने देखा कि गधे तो खाली जा रहा है एक गधा, और ये आदमी पैदल जा रहा है। उसने कहा, भाई गधे पर बैठ जाओ। उस आदमी ने कहा कि भाई आप गधे पर बैठ जाओ। चांद ने कहा, नहीं भैया, बैठने पर एक गधा गायब हो जाता है। आदमी ने पूछा, कैसे? भाई वो से कह रहा है जब मैं गधे पर बैठता हूँ तो एक गधा कम हो जाता है। आदमी बड़ी हैरानी से पूछता है, कैसे? चांद गिनने लगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। जब वो गधे पर नहीं बैठा था तो पूरी गिनती थी। अब चांद गधे पर फिर बैठा, गिनने लगा तो कितने गधे आए? आठ गधे आए, एक गधा कम हो गया। आदमी ने कहा, भाई नीचे उतरो और फिर गधे गिनो। चांद नीचे उतरा और गधे गिनने लगा। गधे कितने थे अब? नौ थे। आदमी हंसा, उसने क्या कहा, भाई तुमने गलत गिना है, गधे दस हैं, जंगल में जाकर ढूंढो। ऐसा कहकर वह हंसता हुआ चला गया। चांद फिर गिनने लगा, लेकिन उसे दसवां गधा नहीं मिला। चलिए अब शब्दार्थ करते हैं। सांझ। सांझ का अर्थ होता है शाम, जुटाना, इकट्ठा करना, खुद, स्वयं या अपने आप, परेशान, घबराना, कमाल, चमत्कार, चराना, घास खिलाना। तो चलिए अब समय है कुछ अभ्यास करने का। प्रश्न एक, बताओ क्या पढ़ा? चांद कहाँ रहता था? चांद कहाँ रहता था? चांद गांव में रहता था। चांद गधे चराने कहाँ गया? चांद गधे चराने जंगल में गया। चांद को जंगल में कौन सा गधा नहीं मिला? चांद को जंगल में नौवां गधा नहीं मिला। क्यों? क्योंकि वो एक गधे पर तो खुद बैठा था। प्रश्न दो, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए।
चाँद के पास कितने गधे थे? चाँद के पास कितने गधे थे बताइए? पाँच, सात, नौ या दस? चाँद के पास नौ गधे थे। चाँद ने कितने गधों पर लकड़ियां बांध दी? कितने गधों पर बांधी थी? आठ गधों पर। गधे पर बैठकर गिनती की तो कितने गधे थे बताइए? जब वो गधे पर बैठा गिनती की तो आठ गधे थे। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। चाँद के पास डैश गधे थे। कितने गधे थे? नौ गधे थे। चाँद ने डैश गधों पर लकड़ियां बांध दी। कितने गधों पर बांधी थी? आठ। चाँद को लगा एक डैश खो गया। कौन खो गया था? चाँद को लगा एक गधा खो गया। घ और ड़ आप स्वयं करेंगे। अब प्रश्न चार, वाक्यों के सामने सही या गलत का चिन्ह लगाओ। पहला है, चाँद के पास दस गधे थे। क्या ये वाक्य सही है? नहीं, चाँद के पास नौ गधे थे। चाँद ने सभी गधों पर लकड़ियां बांध दी? नहीं, चाँद ने केवल आठ गधों पर लकड़ियां बांधी। चाँद को लगा उसका एक गधा खो गया। ये कथन बिल्कुल सही है, उसको लगा एक गधा खो गया। चाँद पैदल घर की ओर चल पड़ा। यह वाक्य भी बिल्कुल सही है। आदमी ने बताया कि गधे तो दस हैं। ये वाक्य भी बिल्कुल सही है। प्रश्न पाँच, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो। तो प्यारे बच्चों, एक बार पुनः आप इस पाठ का अध्ययन करेंगे और प्रश्न पाँच आप स्वयं करेंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, कैसा लगा आपको यह पाठ? आशा करती हूँ आपको यह पाठ बहुत अच्छा लगा होगा। हम पुनः फिर मिलेंगे एक नए पाठ के साथ। तब तक के लिए आभार।